हालो फ्रेंड्स आज मैं आपको आम का अचार बनाना बताऊंगी पहले आम ने आम को धो कर इस तरह के टुकडों में काट लिया है फिर हमने इसको एक घंटा धूप में रख लिया है अब हम इसको मसालों के साथ मिक्स करेंगे हमने यहां पर चार किलो आम लिये हैं अब हम इसमें नमक मिक्स करेंगे नमक लगभग हम चार बड़े चम्मच मिक्स कर रहे हैं अब हम इसमें मिर्ची पाउडर एड़ करेंगे लगभग तीन बड़े चम्मच हमने इसमें मिर्च के एड़ कर दिये हैं अब हम इसमें एजवाइन एड़ करेंगे तीन बड़े चम्मच हमने इसमें मिर्ची पाउडर एड़ करेंगे मिठी सॉफ का इसमें टेस्ट बहुत अच्छा हता है तीन बड़े चम्मच हमने इसमें मिठी सॉफ के एड़ कर दिये अब हम इसमें हाल्दी पाउडर एड़ करेंगे तीन चम्मच हमने इसमें हाल्दी के एड़ कर दिये हैं अब हम इसमें एड़ करेंगे सोडियम बैंजोएट आई पी इसे जो है वो अचार चार-पांच साल तक खराब नहीं होता है इसमें ओयल एड़ करेंगे ओयल हम इसमें धाइसो ग्राम एड़ करेंगे अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि इसमें जो मसाले आटके हैं बहुची तरह से मिल जाएं अब हम इसमें दो बड़े चमश तेल के डालेंगे कंटेनर में ओना थच dir कि एसमें लाइसya बड़े वर्णनन है किर दो में वोगन यिवल एफ दोप तरह से मिल मेंगे और्राव ठासमं अर्योंश Benedict के एाधिर नह प्वा mínimo ज Armor कि अ माव मैं बाल के दो कि दोते हैं दो लगार लगार